दुनिया में जितनी भी सुपर पावर्स आज तक बनी हैं या जितनी भी बड़ी बड़ी ताकतें उभरी हैं, उन सब में सवाए दो चार को छोड़ के बाकी तमाम में एक चीज़ कॉमन हुआ करती थी, और वो चीज़ ये थी कि इन सब के पास नेवी बड़ी शानदार थी, ज़बरदस्त किस्म की नेवल फोर्स इन सुपर पावर्स के पास मौजूद थी। यानी कि साबित यह होता है कि दुनिया का कोई भी मुल्क सुपर पावर या सिग्निफिकेंट मिलिट्री पावर हो ही नहीं सकता जब तक उसके पास शानदार किस्म की नेवी ना हो। नेवल फोर्स के बिना आप एक बड़ी ताकत नहीं बन सकते। अब आज की दुनिया में अगर आप देखें तो हज़ारों साल से ये पैटर्न चलता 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 आज तक यहाँ पर आया है कि आज भी दुनिया की जो बड़ी बड़ी ताकतें हैं वो समंदरों के ऊपर कंट्रोल करने की लड़ाइयाँ लड़ रही हैं और कोशिशें कर रही हैं कि समंदरों के ऊपर, ट्रेड रूट्स के ऊपर हमारा तसल्लुत होना चाहिए, हमारा कंट्रोल होना चाहिए। इसी हवाले से आप देखिए कि मुख्तलिफ़ मुल्कों की जो पॉलिसीज़ बनी हुई हैं, सिक्योरिटी स्ट्रेटजीज़ जो बनी हुई हैं, वो भी समंदरों के हवाले से हैं। अमेरिका ने जो हाल ही में इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी बनाई है वो भी समंदरों की लड़ाई है। बेसिकली समंदरों के ऊपर, ट्रेड रूट्स के ऊपर कंट्रोल करने की लड़ाई है। और इसी हवाले से इंडिया भी हाथ पांव मार रहा है और इंडिया भी मुख्तलिफ जो मुल्क हैं, जो ग्लोबल ट्रेड रूट्स के ऊपर बने हुए मुल्क हैं, वहाँ पर जाकर कोशिश ये कर रहा है कि इंडिया का वहाँ पर इन्फ्लुएंस, असर व रसूख बढ़े। अगर आप ये मैप देखें तो यहाँ पर आपको इंडियन ओशन के अंदर Mauritius, सेशल्स और maldives नज़र आते हैं। नाउ सेशल्स और Mauritius थोड़ा सा नीचे की तरफ मुल्क है, लेकिन maldives वो मुल्क है जहां पर दुनिया की पांच में से चार सबसे इंपॉर्टेंट जो सी लेन्स हैं वो गुजर रही होती हैं, इसके बीचों बीच या इसके पास से गुजर रही होती हैं। ये maldives की सिग्निफिकेंस है। maldives सबसे इंपॉर्टेंट है इन आइलैंड नेशन में, सबसे इंपॉर्टेंट maldives है। और यहाँ पर पिछले दिनों आपने देखा कि इंडिया का इन्फ्लुएंस डाउन हुआ है, बल्कि ये सिलसिला तो काफ़ी अरसे से चलता चला आ रहा था। नाउ इंडिया ने जब वहाँ पर देखा कि फ्यूचर में हो सकता है कि हमारी पोजीशन वहाँ पर डामक डोल हो जाए, तो इंडिया का तो वहाँ बेस बना हुआ था ना maldives के अंदर, जो कि इस वक्त ज़बरदस्त हो चुका है तकरीबन india out वाली वहाँ पर जो सरकार आने के बाद।
तो वहाँ पर इन्होंने जब देखा कि असर रसूख हमारा डाउन हो रहा है तो India ने एक और मुल्क के ऊपर इन्वेस्ट करना शुरू किया और वहाँ पर भी नेवल फैसिलिटीज़ बनाने के हवाले से इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दी, ताकि अगर हम maldives में आउट भी हो जाएं तो इंडियन ओशन के अंदर हमारी नेवल प्रेजेंस सिग्निफिकेंट रहे। उस हवाले से India ने कोशिशें की हैं और mauritius के हवाले से ख़बरें आज ये आ रही हैं कि mauritius में India का naval base जो है वो बन के रेडी हो गया है। ये अलग बात है कि mauritius वाले डिनाई कर रहे हैं, वो कह रहे हैं कि नहीं, ये मिलिट्री फैसिलिटीज़ नहीं है, सिविलियन फैसिलिटीज़ हैं जो कि हमने उनको बनाने दी हैं। लेकिन एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, ये सिविल नहीं मिलिट्री है। ये mauritius वाले मान नहीं रहे, लेकिन ये मिलिट्री फैसिलिटीज़ हैं। साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट ने रिपोर्ट किया है कि Mauritius launches India funded airstrip on Agalega, denies it will be used as military base. तो वो कह रहे हैं कि नहीं, ये कोई मिलिट्री बेस नहीं है, ये सिविलियन मकासद के लिए यूज़ होगा। लेकिन जैसा कि मैंने शुरू में बताया आपको, ये मिलिट्री बेस ही है, असल में naval base है। और ये मैं किस बुनियाद पे कह रहा हूँ, अल जजीरा जो कि दुनिया के बड़े न्यूज़ आउटलेट्स में से एक है, इन्होंने एक बड़ी इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट शाया की थी एक दो साल पहले और उन्होंने बड़ा काम किया इसके ऊपर, इस फैसिलिटी के ऊपर बड़ा काम किया। क्लोजली उन्होंने जहाँ कर वहाँ पर ऑब्जर्व किया, सैटेलाइट्स की भी मदद हासिल की उन्होंने, और उनकी जो इन्वेस्टिगेटिव स्टोरी छपी उसमें ये कहा गया कि ये naval base लग रहा है। अगर मैं आपको उनकी तीन अगस्त 2021 की ये खबर दिखाऊं कि evidence points to secret Indian navy base on Mauritian island, Analysis of data suggests construction of airship and jetty for, uh, military use as India expands influence towards Africa. Mauritius की स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस ये है कि यहाँ से बैठ के आप अफ्रीका की तरफ जाने वाले जो रास्ते हैं उनको भी चेक में रख सकते हैं और इंडियन ओशन में भी थोड़ा बहुत इन्फ्लुएंस आप रख सकते हैं। इंडियन ओशन के हवाले से इतना बढ़िया किस्म की लोकेशन नहीं कह सकते, थोड़ा सा साइड में नीचे की तरफ है। कहते हैं कि satellite imagery, financial data and on the ground evidence obtained by Al Jazeera's investigative unit point to India building a naval facility on the remote Mauritian island of Agalega. Military experts who have analyzed Al Jazeera's evidence say an airship under construction will almost certainly be used for maritime patrol missions by India's Navy. Rumors and media reports about the military base first surfaced in 2018, but both Mauritius and India have denied that construction project is for military purpose and say the infrastructure is only to benefit the islanders. अच्छा, ये थोड़ा सा रिपीट हो रहा है यहाँ पर maldives वाला। वहाँ maldives के अंदर भी वहाँ ये हुआ था कि इंडिया ने जब वहाँ naval बेस बनाया था तो शुरुआती तौर पर इंडिया भी इसको डिनाई कर रहा था और maldives की उस वक्त की गवर्नमेंट जो थी इब्राहिम सोलिह की, वो भी डिनाई कर रहे थे कि यहाँ पे ये कोई मिलिट्री बेस है। उन्होंने कहा था कि नहीं, ये ऐसे ही है सिविलियन मकासद के लिए, लेकिन वहाँ की जो अपोजिशन थी उन्होंने बाद में गेम डाल दी थी और india out campaign शुरू होने की वहाँ पर सबसे बड़ी वजह ही असल में ये इंडियन बेस बना था। यहाँ पर भी पब्लिक से छुपा के mauritius ने गालिबन ये काम किया हुआ है, लेकिन सर्टेनली वहाँ की अपोजिशन के रेडार में या वहाँ के मीडिया के रेडार में ये फैसिलिटी आ सकती है और यह भी मुमकिन है कि इसकी बुनियाद पे वहां पर भी india out किस्म की चीज आपको नजर आ जाए mauritius के अंदर भी, क्योंकि nobody wants foreign troops on their soil. बहरहाल तो इंडिया की ये फैसिलिटी वहां पर बन गई है indian navy की। अब देखना यह है कि ये कब तक वहां की अपोजिशन और वहां जो विरोधी हैं, इंडिया के विरोधी वहां पर भी हैं वैसे, उनकी नज़रों से कब तक ये फैसिलिटी बच सकती है, that we need to see. और अगर यहाँ पर नेवल एक्टिविटीज़ होंगी इंडिया की तो वो भी फॉर श्योर फ्यूचर में हाईलाइट हो जाएंगी। अच्छा, ये बात मैं इतना सर्टेनली इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 2015 में इंडिया ने जब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया था mauritius की गवर्नमेंट के साथ, तो उन्होंने ये कहा था कि हम इसको डेवलप करेंगे, इन्वर्टेड कामाज में डेवलपमेंट वहाँ पर वो लेकर आएंगे। लेकिन उस वक्त भी यहाँ के जो लोकल्स हैं शदीद विरोध किया था उन्होंने, बहुत ज़्यादा वहाँ पर इसका विरोध हुआ था और उन्होंने इस चीज़ को लाइक नहीं किया था। अच्छा, agalega जो आइलैंड है ना, ये बेसिकली दो आइलैंड्स हैं। थोड़ी सी इसकी ज्योग्राफी भी आखिर में आपको बता दूं। ये मेनली दो आइलैंड्स हैं, नॉर्थ और साउथ में दो आइलैंड्स हैं। जो नॉर्दर्न आइलैंड है जहां पर इंडिया ये गालिबन मिलिट्री बेस बनाना चाह रहा है, बल्कि बना चुका है, वो साढ़े बारह किलोमीटर लंबा है और डेढ़ किलोमीटर चौड़ा है ओनली, सिर्फ डेढ़ किलोमीटर। और जो इसके नीचे अगर आप देखें तो गोल किस्म का एक आइलैंड आपको इसी का हिस्सा नज़र आता है। तो वो वाला जो आइलैंड है वो सिर्फ सात किलोमीटर लंबा है और साढ़े चार किलोमीटर चौड़ा है। ये निस्बतन ज़्यादा चौड़ा आइलैंड है और इनके जो लोग वहाँ पर रहते हैं, ये बाकायदा आबादी रहती है वहाँ पर, लोग रहते हैं इस आइलैंड के ऊपर। कोकोनट उनकी मेन इंडस्ट्री है, कोकोनट वहाँ पर बहुत ज़्यादा कोकोनट ट्रीज़ हैं, तो वो इनको एक्सपोर्ट कर रहे होते हैं, बेच रहे होते हैं। ये उन्हीं की, यानी यही उनकी मेन इंडस्ट्री है वहाँ पर। तो इंडिया ने इसको चुना था और इस पे इन्होंने ये मिलिट्री बेस बनाया हुआ है। लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया, लोकल्स इसके बहुत ज़्यादा विरोध कर रहे होते हैं और जैसे ही इंडिया की यहाँ पर एक्टिविटीज़ शुरू होंगी तो इस हवाले से लोकल्स का जो विरोध है वो भी आपको बढ़ता हुआ नजर आएगा।